Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग cash flow statement चैप्टर समझेंगे, वो भी एक आसान तरीके से। ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा हवा माना जाता है कि मुश्किल है मुश्किल है, मानती हूँ इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन अगर आपको एक बार इसका फॉर्मेट समझ आ गया ना तो ये चैप्टर बहुत आसान है। और फॉर्मेट के लिए मैं शॉर्ट ट्रिक्स लेके आई हूँ जो कि आप आज की इस वीडियो में सीख सकते हो और जिससे आपका चैप्टर ना आसान बन जाएगा। तो सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करते हैं जो कि बहुत आसान है। Cash Flow Statement क्या होता है? देखो जैसा नाम है ना, कैश का फ्लो दिखाना, वो भी किसमें, स्टेटमेंट में। तो कैश का फ्लो कितने टाइप का होगा? देखो एक होगा इनफ्लो, यानी कि बिजनेस में पैसा या तो आएगा या फिर जाएगा, तो उसे क्या बोलेंगे, आउटफ्लो, राइट। सो अगर मैं इसकी डेफिनेशन बोलूँ तो क्या बनेगी? Cash flow statement is a statement which shows inflow and outflow of cash and cash equivalents, यानी कि यहाँ पर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का इनफ्लो एंड आउटफ्लो शो किया जाता है। अब कैश का मतलब तो हमें पता है, लेकिन कैश इक्विवेलेंट्स क्या होता है? सो गाइस कैश इक्विवेलेंट्स होते हैं जो कैश के ही समान है। लाइक like आपके बैंक में रखा पैसा भी तो कैश ही है ना, कभी भी आप उसे इन कैश करा सकते हो एटीएम में जाके या बैंक जाके, राइट। तो यानी कि बैंक में रखा पैसा हमारा कैश इक्विवेलेंट है। इसके अलावा अगर आपने कोई मार्केटेबल सिक्योरिटी परचेज कर रखी है, शेयर्स एंड ऑल, उसे भी आप कैश में कन्वर्ट करा सकते हो। सो मार्केटेबल सिक्योरिटी जो है हमारी, वो भी कैश इक्विवेलेंट मानी जाती है। इसके अलावा एक मेन इंपॉर्टेंट जो कि हमारे क्वेश्चंस में आता है, दैट इज करंट इन्वेस्टमेंट। अगर आपने बहुत शॉर्ट टर्म के लिए कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो वो भी कैश इक्विवेलेंट है। इसके अलावा शॉर्ट टर्म डिपॉजिट भी आ जाता है, बट मेनली हमारा जो क्वेश्चन आता है उसमें करंट इन्वेस्टमेंट होता है। सो करंट इन्वेस्टमेंट भी हमारा कैश इक्विवेलेंट यानी कि कैश के बराबर ही माना जाता है, ठीक है। तो डेफिनेशन क्लियर है अभी, ये क्या है statement which shows the inflow and outflow of a cash and cash equivalents, ठीक है। अब ये बेसिकली कंपनी क्या करती है कि ये स्टेटमेंट बनाती है ये जानने के लिए कि भाई हमारे पास आ, कितना कैश आया और कितना गया, ठीक है। लेकिन आया और गया तो पता लगाती है, लेकिन वो पता लगाती है तीन पर्टिकुलर एक्टिविटीज में। बिजनेस में मेनली तीन पर्टिकुलर एक्टिविटी एक्टिविटीज होती हैं। तो सबसे पहली गाइस जो एक्टिविटी होती है वो होती है ऑपरेटिंग, ठीक है। सेकंड होती है हमारी इन्वेस्टिंग एंड थर्ड हमारी एक्टिविटी होती है फाइनेंसिंग। तो सबसे पहले हम इनके बारे में जानते हैं। देखो बिजनेस में मेन पहला काम होता है ऑपरेशन से रिलेट। ऑपरेशन बोले तो वो वाला ऑपरेशन नहीं, डॉक्टर वाला ऑपरेशन मतलब बिजनेस को चलाना, राइट। अपने एसेट्स, करंट एसेट्स में स्टॉक को बेचना और पैसा कमाना, राइट। तो ये operating activities में आता है जिसमें हम current assets and current liability के बारे में देखते हैं, ठीक है। investing activity, investing activity कौन सी होती है? यानी कि purchase and sale of fixed assets, यानी कि क्या, आपने कोई एसेट खरीदा या फिर बेचा, ठीक है, वो भी कौन सा, फिक्स्ड वाला। इन्वेस्टिंग हमेशा फिक्स्ड एसेट वाला उसकी बात कर रहे हैं, करंट एसेट की बात यहाँ नहीं कर रहे। लाइक बिल्डिंग, मशीन, लैंड, आपका ये सब क्या है, फिक्स्ड एसेट में आता है। तो उसमें आपने कितना पैसा इन्वेस्ट किया वो चीज़ आ जाएगी। इसके अलावा थर्ड एक्टिविटी जो बिजनेस में होती है वो होती है फाइनेंसिंग से, जिसमें बेसिकली कंपनी के कैपिटल स्ट्रक्चर आ जाता है। कैपिटल स्ट्रक्चर बोले तो बिजनेस ने कहाँ से फाइनेंस लिया, तो दो जगह से फाइनेंस लिया जाता है। फर्स्ट इज डेट एंड दूसरा होता है हमारा इक्विटी, राइट। आपने इक्विटी के बारे में तो पढ़ा ही होगा, शेयर्स वगैरह एंड ऑल, नहीं पढ़ा तो अभी 12th में पढ़ लोगे या पढ़ चुके होगे। शेयर्स वगैरह है ना, वो इक्विटी होता है, इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर्स। या तो हम यहाँ से पैसा इशू करते हैं या फिर हमारे पास डिबेंचर्स, बैंक लोन, ये सब हमारे डेट कहलाते हैं, जिसमें हमारे ऊपर जिम्मेदारी होती है इंटरेस्ट पे करने की। तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी इनसे रिलेटेड होता है। अब मैं आपको बताऊंगी डीपली जब हम लोग फॉर्मेट करेंगे इसका, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि ये स्टेटमेंट को तीन पार्ट्स में गाइस डिवाइड किया जाता है, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग में, ठीक है। कितनी? ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग में तीन पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं। तो अब हमें जो क्वेश्चन गिवन होता है, क्वेश्चन में हमें क्या गिवन होता है, क्वेश्चन में हमें गिवन होती है बैलेंस शीट, यानी कि किसी कंपनी की हमें बैलेंस शीट गिवन होती है और बैलेंस शीट में हमें गिवन होता है प्रॉफिट, यानी कि नेट प्रॉफिट बोले तो, नेट प्रॉफिट बोले तो जो हमने statement of profit and loss बनाया था उसमें से निकला हुआ नेट प्रॉफिट। अब इसमें तो ये जो प्रॉफिट निकल के आया, लेट सपोज एक लाख रुपए निकल के आया, लेकिन ये एक लाख में गाइस हम बहुत सारी एडजस्टमेंट करने के बाद निकल के आया है, यानी कि इसमें हमने ऑपरेटिंग की भी एडजस्टमेंट कर रखी है, फाइनेंसिंग की भी कर रखी है, इन्वेस्टिंग की भी कर रखी है, यानी कि सारी एक्टिविटीज़ के बाद ये पैसा निकल के आया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें जाना है वो स्टार्टिंग के पैसे पर कि आखिर हमारे पास ये तो बचा हुआ पैसा है, यानी कि बिजनेस हमने चला लिया एक साल में, उसके बाद नेट प्रॉफिट कितना आया ये तो वो गिवन था बैलेंस शीट में। हमें इसको उठाना है, इसको उठाने के बाद हमें रिवर्स जाना है, हमें अपना टोटल अमाउंट पता लगाना है कि था कितना। जैसे लेट सपोज टेन लाख था, अब हमें पता लगाना है कि टेन लाख में से ऑपरेटिंग में कितना सर्कुलेट हुआ है, इन्वेस्टिंग में कितना सर्कुलेट हुआ है, फाइनेंसिंग में कितना हुआ है, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हमने तो फाइनेंसिंग की भी एडजस्टमेंट दिखा दी, इन्वेस्टिंग की भी दिखा दी और ऑपरेटिंग की भी। तो हमें रिवर्स जाके हमारे पास कितना पैसा था वो पता लगाना है, तो उसके लिए हमें सबसे पहले रिवर्स जाना होता है, ठीक है। अब वो रिवर्स जाना ऑपरेटिंग में ही आ जाता है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर आ जाता है रिवर्स जाना, ताकि हमें पता चल सके हमारे पास टोटल बिगनिंग में पैसा कितना था, ठीक है। फिर उसके बाद जितना भी पैसा था, लेट सपोज दस लाख था, दस लाख में से तीन लाख मैंने यहाँ डील किया, इन्वेस्टिंग में किया, फाइनेंसिंग में किया, ठीक है। उसके बाद मेरे पास कितना बचा वो लिख देते हैं हम लोग।
ठीक है, तो ये वो बचा हुआ पैसा लिखा होता है कि कितना बचा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना फॉर्मेट। आपको आई होप एक्टिविटीज समझ आई होंगी कि तीन एक्टिविटी होती हैं। फॉर्मेट अभी समझाऊंगी तो और अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा। देखो सबसे पहले क्या करना है हम लोगों को इसमें, देखो सुनो, कहीं जाना मत, सुनो। देखो सबसे पहले Cash Flow Statement का फॉर्मेट बनाते हैं, जो कि बहुत सिंपल सा होता है। फॉर द ईयर एंडेड लिखते हैं, जो कि हम नॉर्मली, अ, फॉर्मेट्स में लिखते हैं, ठीक है। अब जो भी हम फॉर्मेट बनाएंगे गाइस, एक बहुत सिंपल सा पर्टिकुलर्स और अमाउंट का बना देते हैं, ठीक है। अब ये बनाने के बाद हमारा इसमें सबसे पहला जो कदम होता है वो होता है A activity, that is cash flow from operating activity, ठीक है। इसके अंदर हमारे दो रिवर्स गियर आते हैं। कितने रिवर्स गियर आते हैं? दो रिवर्स गियर आते हैं। उनको अगर आपने सीख लिया तो बाकी का क्वेश्चन बहुत आसान हो जाता है। पहला जो रिवर्स गियर होता है गाइस, उसमें हम निकालते हैं net profit before tax and extraordinary items. Net profit before tax and extraordinary item, ये रिवर्स गियर नंबर वन है। और इसकी एडजस्टमेंट जनरली हम वर्किंग नोट में दिखाते हैं, तो आपको इसको पेज को छोड़कर वर्किंग नोट में जाना है। वर्किंग नोट में आप क्या करोगे, आप करोगे, निकालोगे net profit before tax and extraordinary item. ये कहाँ दिखाओगे आप? वर्किंग नोट में, ठीक है। इसके लिए आपको क्या लेना है, जो भी हमारी बैलेंस शीट होगी गाइस, उसमें प्रीवियस ईयर और करंट ईयर गिवन होगा, तो हमें अपना प्रॉफिट उठाना है। लेट सपोज प्रीवियस ईयर में एक लाख था और करंट ईयर में दो लाख है, ठीक है। तो हमें कौन सा वाला प्रॉफिट उठाए, प्रीवियस ईयर का या करंट ईयर का? तो आप बोलोगे करंट ईयर का। नहीं, करंट ईयर का नहीं, हम इसमें लिखा दिखाते हैं कि कितने का चेंज आया। सो, जो नेट प्रॉफिट हम लोग उठाते हैं वो उठाते हैं, फॉर्मूला क्या होता है, current year minus previous year. तो दो लाख में से एक लाख माइनस गए तो हमारा प्रॉफिट आएगा एक लाख, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है, current year minus previous year, यानी कि इंक्रीमेंट कितने का हुआ। पहले तो एक लाख था ही, अब अगर दो लाख प्रॉफिट हो गया तो इसमें यानी कि मतलब है पिछले साल का एक लाख है, तो इस साल का कितना कमाया, एक लाख, ठीक है। ये फर्स्ट रिवर्स गियर है और उसमें फर्स्ट स्टेप होता है नेट प्रॉफिट निकालना। नेट प्रॉफिट निकाल लिया, अब बस चार चीजें आती हैं इसमें। कितनी आती है? चार चीजें। फर्स्ट होता है गाइस ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व। ये आपको कहाँ देखने को मिलता है? जहां पर ये प्रॉफिट होता है वहीं पर आपको ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व यानी कि जनरल रिजर्व दिखा होता है। तो आपको अगर जनरल रिजर्व का 50 और 40 दिख रहा है तो आपको डिफरेंस अमाउंट लेना है, कितना है? 10,000, यानी कि पहले 40 था अब बढ़कर 50 हो गया, तो हमने कितना ट्रांसफर किया? 10, तो 10,000 यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व पहली चीज। दूसरी क्या होती है गाइस? प्रोविजन फॉर टैक्स। क्या होता है? प्रोविजन फॉर टैक्स। तो प्रोविजन फॉर टैक्स में हम करंट ईयर का लेते हैं। अगर लेट सपोज ये प्रोविजन फॉर टैक्स होता तो हमें करंट ईयर का लेना होता 50,000। थर्ड चीज हम लेते हैं प्रपोज डिविडेंड। प्रपोज डिविडेंड हम लेंगे प्रीवियस ईयर का। लेट सपोज अगर ये प्रपोज डिविडेंड होता तो हम उठाते प्रीवियस ईयर का। क्यों? क्योंकि हम इसमें ये एज्यूम करके चलते हैं कि हमने पिछले साल जो डिक्लेयर किया था वो ही तो इस साल पे करेंगे, तो इसलिए पिछले साल का डिविडेंड हम लेते हैं। और प्रोविजन फॉर टैक्स करंट का क्यों लेते हैं? क्योंकि जो इस साल पैसा हमने टैक्स का निकाला वो एक्चुअल में पे नहीं किया, वो तो निकाल के रखा है, तो that is the non cash transaction कि हमारा पैसा कहीं नहीं गया। जबकि प्रॉफिट एंड लॉस में ना एक्चुअल में क्या होता है, प्रॉफिट एंड लॉस में हम दिखा देते हैं 50,000 टैक्स पे कर दिया, करा नहीं होता, निकाल के रखा होता है प्रॉफिट, इसलिए उसे हम एड बैक करते हैं। तो करंट ईयर का टैक्स ऐड किया जाता है, प्रपोज डिविडेंड प्रीवियस ईयर का आता है। इसके लास्ट जो आइटम होती है गाइस वो होती है आपकी इंटरिम डिविडेंड। ये आपको कहाँ मिलेगा? जैसे transfer to general reserve balance sheet में मिल गया, provision for tax balance sheet में मिल गया, प्रपोज डिविडेंड बैलेंस शीट में मिल गया, इंटरिम डिविडेंड आपको क्वेश्चन के एंड में एडजस्टमेंट में मिलता है और एक ही अमाउंट होता है इसका। तो जो अमाउंट होता है, लेट सपोज अगर 20 दिया है आप वो ले लोगे। अब आप इन चारों चीज़ों को ऐड करते हो, ठीक है। इसके अलावा कुछ आइटम गाइस प्लस की जाती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। बिजनेस की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम कौन सी होती है? बिजनेस की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम कौन सी होती है जो बिजनेस से रिलेट नहीं करती है, हो गया, ठीक है, हो गई ऐसी ट्रांजेक्शन, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में आती है। तो बिजनेस में ऐसी कौन सी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स है गाइस? जैसे कि अगर मैं बात करूं, हमें लॉस बाय फायर, ठीक है, हमें फायर की वजह से नुकसान हो गया, लेकिन ऐसा जनरली तो नहीं होता ना कि दिन भर दिन आग लगती रहती है। तो अगर ऐसा कोई नुकसान हुआ और हमने प्रॉफिट एंड लॉस में उसे लेस किया था तो वो यहाँ पर ऐड होगा, यानी कि रिवर्स करते हैं हम उसको, जो चीज़ लेस करी थी वो ऐड करेंगे और जो ऐड करी कर रखी होगी हमने, जैसे इनकम टैक्स रिफंड आना हमने ऐड कर रखा होगा तो उसे यहाँ लेस करेंगे। तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स की डीलिंग प्लस और माइनस दोनों की होती है, जिसके लिए मैं आपको ये प्रेफर करूंगी कि अपनी बुक के 2 से 3 एग्जाम्पल करके एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स का Concept क्लियर कर लेना। कई बार क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। तो जो भी प्रॉफिट एंड लॉस में हमने प्लस किया था वो यहाँ माइनस होता है और जो माइनस करी होगी आइटम वो प्लस होती है। वो करने के बाद ये उठा के जो फाइनल अमाउंट आएगा हम यहाँ लिख लेते हैं।
That is the reverse gear one, जिसमें मेनली आपको चार चीज़ें याद रखनी है, transfer to general reserve, propose dividend, provision for tax और इंटरिम डिविडेंड। अब आपने ये रिवर्स गियर अगर कर लिया तो अब आपका आधा क्वेश्चन तो समझो हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, ये अमाउंट हमने यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पर होती है adjustment of non cash and non operating item की, जिसमें हम ऐड करते हैं, क्या ऐड करते हैं, जी दिल्ली वाले, ठीक है। अब आप बोलोगे जी दिल्ली वाले का क्या मतलब है, देखो ये एक दो तीन चार पाँच छः वर्ड आपको याद रखने हैं। जी फॉर होता है गुडविल रिटर्न ऑफ, यानी कि अगर हमारी बिजनेस में गुडविल कम हो रही है या फिर कोई भी गुडविल से जैसा इनटेंजिबल एसेट जैसे पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, अगर हमें कहाँ गिवन होगा ये गुडविल, आप कहाँ चेक करोगे, एसेट्स में जाके, ठीक है, वहाँ पर आपको नॉन करेंट एसेट्स में गिवन होती है, तो वहाँ पे अगर ये कम हो रही है तो हम यहाँ लिख लेंगे, और अगर बढ़ रही होगी तो क्या करेंगे, तो इट मीन्स हमने खरीदी है तो वो इन्वेस्टिंग में आता है, ठीक है। तो वो जब मैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कराऊंगी तब समझाऊंगी। अब गुडविल रिटर्न ऑफ अगर कम हो रही है तो कितने से कम हो रही है वो आ जाएगा। डी फॉर क्या होता है गाइस, डेप्रिसिएशन, तो डेप्रिसिएशन हम यहाँ दिखाते हैं। I फॉर क्या होता है, इंटरेस्ट पेड, यानी कि अगर आपने कोई भी लोन लिया है, डिबेंचर है, उस पर जो भी इंटरेस्ट पे किया है वो यहाँ ऐड हो जाता है। जी दिल्ली में एल क्या होगा, एल क्या होगा, loss on sale of asset, यानी कि आपने कोई भी एसेट बेचा और उस पर आपको नुकसान हो गया तो वो आप यहाँ दिखाते हो। क्यों, जैसे कि अगर कोई बीस हज़ार का एसेट था, हमने अठारह में बेचा, कितने का नुकसान हुआ, दो हज़ार का, तो कंपनी इतनी वो होती है कि वो ना अपने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाती है कि दो हज़ार का हमें नुकसान हो गया, बट क्या एक्चुअल में आप खुद सोचो, मैंने अगर अपना कोई एसेट बीस हज़ार का था, अट्ठारह में बेचा है, तो क्या मैंने दो हज़ार रुपये किसी को दिए हैं? नहीं दिए, मेरे पास बल्कि अट्ठारह हज़ार आए हैं। तो ये एक नॉन कैश एक्सपेंस था जो हमने यहाँ दिखा रखा था, और ये इवन इन्वेस्टिंग से रिलेटेड था, तो हम इन्वेस्टमेंट में दिखाएंगे ना कि हमें लॉस हुआ था या नहीं हुआ था, तो इसलिए इसे यहाँ पर एड बैक किया जाता है। इसके अलावा जी दिल्ली का आई आ गया, आई में आता है guys increase in provision for doubtful debt. ये क्या होता है, ये होता है कि अगर आपके डाउटफुल डेट बढ़ रहे हैं, जैसे कि आपको बैलेंस शीट में गिवन होगा कि आपके डाउटफुल डेट हज़ार से दो हज़ार हो गए, तो क्या किसी को आपने पैसा दिया है क्या? नहीं, पैसा नहीं दिया। कंपनी अपना लॉस दिखा रही थी कि हमें लगता है हमारे हज़ार रुपए के पहले डेटर थे जो पैसा नहीं देंगे और इस बार दो हज़ार के डेटर पैसा नहीं देंगे। अरे नहीं देंगे, ये आपकी आशंका है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने नहीं दिया, तो इसलिए ये एक नॉन कैश है, इसलिए हम इसे ऐड करते हैं। तो यहाँ पर भी डिफरेंस अमाउंट आता है, यानी कि दो हज़ार में से एक हज़ार गया, एक हज़ार का इंक्रीमेंट हुआ है तो वो आएगा। देन आता है W, that is return of शेयर इशू एक्सपेंस, अगर हमने शेयर इशू करते वक्त कोई भी एक्सपेंस किया था तो उसे हम राइट ऑफ कर रहे हैं तो वो यहाँ पर दोबारा से एड बैक हो जाता है क्योंकि वो फाइनेंसिंग से रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जे, जी दिल्ली वाले हमारा सेकेंड रिवर्स गियर होता है जिसमें हम ऐड छः चीज़ें करते हैं और लेस टोटल तीन चीज़ें करते हैं, जिसे आप बहुत आसानी से याद कर सकते हो। पी डी आई जो कि ऊपर से ही निकल के आती है, लॉस का उल्टा होता है profit on sale of asset जो कि लेस हो जाता है। डी से क्या निकल के आता है, increase in provision for doubtful debt का उल्टा decrease in provision for doubtful debt, और इंटरेस्ट से सेम इंटरेस्ट रिसीव्ड, यहाँ पर ऊपर पेड था, यहाँ पर इंटरेस्ट रिसीव्ड, इनकम रिसीव्ड। तो इनकम कितने टाइप की रिसीव्ड होती है गाइज, इंटरेस्ट के रूप में, रेंट के रूप में हो सकती है, आपको किसी भी रूप में अगर आपको इनकम हो रही है तो वो हम यहाँ पे लेस करते हैं क्योंकि वो हमारा इन्वेस्टिंग का पार्ट है, ठीक है। तो ये करने के बाद यानी कि ये दो रिवर्स गियर आप कर लोगे, पहला आपने किया वर्किंग नोट में, दूसरा आपने एडजस्टमेंट दिखाई non cash and non operating items की, जिसमें आपको क्या याद रखने हैं, ये छह टर्म्स याद रखनी है और ये तीन टर्म्स, ठीक है। अब जब आप इसका फाइनल अमाउंट यहाँ लिखोगे तो ये प्रेजेंट कैसे किया जाता है, देखो आपने जो जो टर्म्स थी प्लस वाली दिखा दी, यहाँ पर आपने लेस वाली दिखा दी तो लेस वाली ब्रैकेट में आएंगी, जो इसका फाइनल अमाउंट आएगा वो आप बाहर लिख दोगे। जैसे सपोज यहाँ पे पचास है, ठीक है, एक लाख, और जबकि माइनस हो रहा है एक लाख और बीस हज़ार, तो एक लाख तो एक लाख आपस में कट गया, पचास में से बीस गया, थर्टी फाइनल अमाउंट आपके अमाउंट के कॉलम में आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन प्रेजेंट करना होता है। अब जो फाइनल अमाउंट होता है, जैसे लेट सपोज यहाँ एक प्लस तीस कितना हो गया, एक लाख तीस, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे operating profit before working capital change. इसको क्या बोला जाता है, operating profit before working capital change, ठीक है। यहाँ तक अगर आपने कर लिया, अब इसके बाद क्वेश्चन कुछ भी नहीं है। इसके बाद हमारी एक्चुअल वर्किंग कैपिटल मतलब हमारा ऑपरेटिंग एक्टिविटी स्टार्ट होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, अभी मैं ना ये वाला पार्ट मिटा देती हूँ क्योंकि बोर्ड का साइज थोड़ा छोटा है। देखो अब आप सोचो कि आप यहाँ तक पहुँच चुके थे, ठीक है। अब हमारे पास operating profit before working capital change निकल आ चुका है। हम क्वेश्चन कंटिन्यू कर रहे हैं। यहाँ पे कितना अमाउंट आ रखा था, एक लाख तीस हज़ार आ रखा है, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, बहुत सिंपल है गाइस, ऐड करेंगे इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी, यानी कि जो अगर हमारी लाइबिलिटी बढ़ रही है, current liability, like current liability creditor बढ़ रहे हैं, पहले एक लाख के थे, आज की डेट में हमारे क्रेडिटर बढ़ के हो गए डेढ़ लाख के, तो इसका मतलब क्या होता है, हमने पचास हज़ार का उनसे सामान खरीद लिया, तो एक तरीके से हमारे पास आ, सामान के रूप में कैश ही आया है, ठीक है, या कैश के रूप में सामान आया है, ठीक है। तो इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी भी एक तरीके का फ्लो है जिसके रूप में पैसा आता है और कई बार जाता भी है। तो इंक्रीज, जब भी लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो पैसा आया, या फिर अगर आपका कोई एसेट डिक्रीज होता है तो डिक्रीज इन करंट एसेट पैसा गया। तो कैसे, अगर आपके सपोज करो डेटर थे, डेटर आपके पहले पचास के थे और आप चालीस के हो गए, तो यानी कि दस हज़ार ने आपको पैसा दे दिया, आपका एसेट डिक्रीज हो रहा है यानी कि पैसा दे दिया, तो इट मीन्स आपके पास पैसा आया, तो वो भी ऐड होता है। तो अगर आपको क्या दो चीज़ें लेनी है, इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी और डिक्रीज इन करंट एसेट, और लेस क्या करना है, इसका उल्टा, decrease in current liability less होगा और increase in current asset less होगा। ये करने के बाद हम इनका जो फाइनल अमाउंट होता है वो बाहर दिखाते हैं और हमारा आ जाता है कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। अब आप बोलोगे कि इतनी सारी चीज़ें हम कैसे याद रखेंगे, तो देखो मुझे भी याद हुई है, प्रैक्टिस करोगे हो जाती है, दो से तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पर अपने आप आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। इधर इसके बाद हम लेस करते हैं टैक्स पेड, और अगर कोई भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम की एडजस्टमेंट है तो वो दिखाने के बाद हमारा फाइनल अमाउंट आ जाता है cash flow from operating activity, ठीक है। कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग अगर पॉजिटिव है तो फ्लो, अगर नेगेटिव आंसर आ रहा है यहाँ तो cash used in operating activity. तो इससे आपका फर्स्ट ऑपरेटिंग एक्टिविटी खत्म हो जाता है जो कि बहुत बड़ा है, बट आपको शॉर्ट ट्रिक से उसे याद करना है। अब हम इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग करते हैं जो कि बहुत आसान सा है। देखो ऑपरेटिंग के बाद आपको नीचे ही इसके इन्वेस्टिंग स्टार्ट करना होता है, ठीक है। तो मेरे मैं यहाँ पे ऊपर से दिखाती हूँ आपको कि आप कैसे करोगे। तो हम लोग बी लिखेंगे, यानी कि ऑपरेटिंग कंटिन्यू खत्म होगा, फिर बी लिखा जाएगा। हम यहाँ लिखेंगे cash flow from investing activity. ये बहुत आसान है, इसमें अगर आप जो भी एसेट परचेज करोगे, बिल्डिंग, मशीन, कुछ भी, तो जितने से यानी कि डिफरेंस अमाउंट से आप वो अमाउंट लेस करोगे, क्योंकि परचेज करने पर हमारे पास से पैसा जाता है, इसलिए हम उसे नेगेटिव फॉर्म में दिखाते हैं। और सेल ऑफ एसेट में हम उसे प्लस फॉर्म में दिखाएंगे, यानी कि प्लस में दिखाएंगे, ठीक है। कि अगर मैंने एक लाख का था मेरे पास एसेट और आज की डेट में बीस हज़ार का रह गया है, तो इट मीन्स मैंने अस्सी हज़ार का बेच दिया और अस्सी हज़ार का पैसा मेरे पास आ गया, तो वो प्लस में आएगा। और ख़रीदने पर अगर आपका एसेट बढ़ रहा है, इट मीन्स आपने ख़रीदा है, ख़रीदा है तो पैसा जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है।
इसके अलावा यहाँ पे गाइज आता है इनकम रिसीव्ड। अगर आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट करी है और उससे आपको इनकम रिसीव्ड हो रही है तो वो भी प्लस में आती है, ठीक है। तो ये होती है सिर्फ इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। अगर आपने गुडविल बढ़ रही है तो वो भी इट मीन्स आपने खरीदी है तो वो भी माइनस में आएगी, ठीक है। अब इन्वेस्टिंग बस इतनी होती है। अब आते हैं हम कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग से, यानी कि आप इसका टोटल करके जो भी लिखोगे अगेन वही आ जाता है। कैश यूज्ड इन इन्वेस्टिंग अगर माइनस में है, कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग अगर प्लस में है, तो यानी कि बी एक्टिविटी सॉल्व हो जाएगी। सी जो है गाइस वो इशू ऑफ, अगर आपके पास पैसा आ रहा है, चाहे वो शेयर से आ रहा है, बैंक लोन से आ रहा है, डिबेंचर से आ रहा है, किसी से भी आ रहा है, तो वो प्लस में आएगा। अगर आप इनकी रीपेमेंट करते हो तो वो माइनस में आएगा, यानी कि अगर आपके शेयर्स कम हो गए इट मीन्स आपने पेमेंट कर दी, आपका लोन कम हो गया इट मीन्स आपने पेमेंट कर दी। इसके अलावा और क्या चीज़ आती है गाइज, इसके अलावा और एक चीज़ आती है शेयर्स के ऊपर जो डिविडेंड पे किया जाता है। तो डिविडेंड आपका दो टाइप का होता है, प्रपोज्ड और इंट्रीम, जो रिवर्स गियर वन में हमने दिखाया था, दोनों लेस होगा, यानी कि इंट्रीम डिविडेंड भी आ जाएगा इसमें और प्रपोज डिविडेंड भी, दोनों हम लेस दिखाएंगे। इसके अलावा लोन के ऊपर या डिबेंचर के ऊपर जो इंटरेस्ट पे किया जाता है वो भी हम यहाँ पे लेस करेंगे। तो इस तरीके से इन्वेस्टिंग, अ, फाइनेंसिंग हो जाएगा। जब आपकी ये तीनों एक्टिविटी हो जाएंगी तो उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद कुछ नहीं करना आपको, तीनों एक्टिविटी का A plus B plus C करना है, ठीक है। तो A plus B plus C करोगे, यानी कि अगर मैं कहूँ ऑपरेशन से मैंने कमाए एक लाख रुपए, इन्वेस्टिंग से गवा दिए दो लाख रुपए, मतलब दो लाख माइनस का है, और फाइनेंसिंग है थ्री लाख पॉजिटिव, तो तीन प्लस एक चार माइनस दो कितना आया, दो लाख। तो A plus B plus C करना है। अगर ये पॉजिटिव आता है तो हम लिखते हैं net increase in cash and cash equivalents, ठीक है। ये कहाँ लिखा जाएगा, यहाँ पर लिखा जाएगा, ठीक है। ये कैसे आया, A plus B plus C से। क्या लिखेंगे, net increase in cash and cash equivalent. अगर ये नेगेटिव आ रहा होगा तो नेट डिक्रीज। अब इसमें हम ऐड करते हैं ओपनिंग का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स। ये कहाँ से मिलेगा, ये हमें बैलेंस शीट में प्रीवियस ईयर का जो कैश का अमाउंट या करंट इन्वेस्टमेंट है तो वो भी ऐड करके दिखाएंगे। तो अगर मेरे पास कैश का अमाउंट एक लाख रखा है और इस साल दो लाख नेट आया तो टोटल अब तीन लाख होना चाहिए। तो ये आपके क्लोजिंग के कैश एंड कैश इक्विवेलेंट से मैच हो जाएगा। तो क्लोजिंग का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स आपका तीन लाख होगा। तो आपको पता चल जाएगा कि आपने क्वेश्चन सही किया है या नहीं। अगर आपका ये तीन लाख बैलेंस शीट में प्रेजेंट तीन लाख के बराबर आता है तो आप यानी कि अपना आंसर चेक कर सकते हो कि हमने सही किया है या गलत किया है। सो गाइज ये था cash flow statement. I hope आप लोगों को समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। आईडी है tabita massey. Thank you.